Hello friends, welcome to export import learning channel. और आज के सेशन में हम समझेंगे what is export custom clearance. Okay, so export custom clearance क्या होती है, ठीक है। Export custom clearance is the process in which exports goods is examined by the government department. Okay, जब गुड्स का एक्सपोर्ट करते हैं और गुड्स हमारे ट्रांसपोर्ट हो गए ICD में या एयरपोर्ट पे पहुँच जाते हैं, तो वहाँ पे गवर्नमेंट के द्वारा उन गुड्स का एग्जामिनेशन किया जाता है, ठीक है। तो एग्जामिनेशन किस प्रकार का कि जो गुड्स एक्सपोर्ट हो रहे हैं वो एज पर इंडियन गवर्नमेंट के रूल्स के अकॉर्डिंग हो रहे कि नहीं हो रहे हैं, ठीक है, कुछ स्मगलिंग तो नहीं है, ठीक है, इस टाइप की चीजों का वहाँ पे मॉनिटरेशन होता है। और फिर एज पर डॉक्यूमेंटेशन गुड्स जो आपने स्टेप किए हैं या पैक्ड किए हैं वो एज पर डॉक्यूमेंटेशन है कि नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार से होती है custom clearance, ठीक है। प्रोसीजर क्या है इसका हम देख लेते हैं। Custom clearance का प्रोसीजर जो है, जैसे हम, हम अपने गुड्स को पैक करते हैं, पैक करने के बाद जो गुड्स हमारे CHA की हेल्प से ट्रांसपोर्ट के थ्रू ये ICD में पहुँचते हैं। तो इसके लिए रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट होते हैं वो प्री शिपमेंट डॉक्यूमेंट हम हमें प्रिपेयर करने होते हैं, जो कि हमें ट्रक के साथ ड्राइवर को हैंड ओवर करने होते हैं। फिर ड्राइवर इन डॉक्यूमेंट्स को लेके कस्टम में जाता है, ठीक है। वहाँ पे शिपिंग बिल नंबर दिखाने के बाद उनकी कस्टम में एंट्री हो जाती है, ठीक है। तो शिपिंग बिल का यहाँ पे इंपॉर्टेंस ये रहता है कि जब हम शिपिंग बिल उनको दिखाते हैं तो वहाँ से पता पड़ जाता है कि ये गुड्स ऑलरेडी इन्होंने चेकलिस्ट फाइल कर रखी है, तो उसके बेस पे उसको एंट्री मिल जाती है। इसके बाद का प्रोसीजर है, जैसे गुड्स वहाँ पहुँचते हैं उसको एक रिस्पेक्टिव एरिया में रखा जाता है और as per availability of the officers, government officers, goods का एग्जामिनेशन किया जाता है, ठीक है। तो एग्जामिनेशन के मोस्टली एक तो फिजिकल एग्जामिनेशन होता है, कुछ शिपमेंट में फिजिकल एग्जामिनेशन नहीं होता है। तो आपने देखा होगा कि शिपिंग बिल के ऊपर लिखा रहता है कि this goods are not physically examine, तो इसका मतलब उन्होंने एग्जामिन नहीं किया है, और जिसपे एग्जामिन किया है वहाँ पे वो जो सील ऑलरेडी कंटेनर की होती है वो रिमूव करके नई सील लगा देते हैं और उसमें नया सील नंबर डाल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये पता पड़ रहा है कि वहाँ पे जो डॉक्यूमेंटेशन का प्रोसीजर है वो As per rules and regulation होगा। जैसे कस्टम ने क्या रिक्वायरमेंट होती है डॉक्यूमेंट्स की, वही डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे देने होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या प्रोसीजर है, set of documents as per custom requirement, हम उसको ड्राइवर के साथ भेज देते हैं, वही डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे प्रेजेंट किए जाते हैं इंस्पेक्टर के वहाँ पे, और इंस्पेक्टर उसको एक टाइम अलॉट करता है कि इतने बजे गुड्स की एग्जामिन होगी। All documents check and verify किए जाते हैं, ठीक है। गुड्स एग्जामिनेशन करते टाइम उनको जो कंटेनर की जो सील लगी होती है R F I D seals, उसको स्कैन करके डॉक्यूमेंट को चेक किया जाता है। इसके अलावा फिजिकल एग्जामिनेशन भी किया जाता है, ठीक है। ये प्रोसेस होने के बाद जब इंस्पेक्टर कोई भी क्वेरी रेज नहीं करता है तो इस केस में हमें लेट export order मिल जाता है। लेट export order मीन्स कि जो गुड्स है वो ओके है एज पर गवर्नमेंट रेगुलेशंस, ठीक है, इनको एक्सपोर्ट कर सकते हैं, this goods are authorised to export, ठीक है। ये इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से मिलता है लेट export order. आपने देखा होगा शिपिंग बिल पे एक डेट होती है लेट export order, ठीक है। यहाँ पे गवर्नमेंट आपको डेट डिक्लेयर कर देती है कि गुड्स कैन बी एक्सपोर्टेड, ठीक है। तो ये प्रोसीजर होता है। तो यहाँ पे एग्जामिनेशन का प्रूफ ऑफ एक्सपोर्ट क्या है, जब डॉक्यूमेंट सेट ऑफ डॉक्यूमेंट जब फैक्ट्री से कंटेनर या गुड्स के साथ जो डॉक्यूमेंट्स गए हैं वहाँ पे इंस्पेक्टर उस पर साइन और स्टैंप करता है, ठीक है, जो कि कस्टम की होती है। तो वहाँ से जब ये डॉक्यूमेंट इंडोर्स हो जाते हैं तो ये हो गया कि आपका प्रूफ ऑफ एक्सपोर्ट ये माना जाएगा कि हाँ इंडियन गवर्नमेंट ने इसको अथोराइज कर दिया है, गुड्स कैन बी एक्सपोर्टेड, ठीक है। तो इस प्रकार से लेट export order मिल जाता है और गुड्स को एक्सपोर्ट किया जाता है, ठीक है। सो गाइज आज के सेशन में हमने समझा कि custom clearance प्रोसीजर क्या है, ठीक है। जब गुड्स आपका फैक्ट्री से कस्टम में जाता है और वहाँ पे गुड्स की एग्जामिन की जाती है एज पर गवर्नमेंट रूल्स, ठीक है। अगर गुड्स आपके as per government norms okay हैं देन आपको लेट export order मिलता है और शिपिंग बिल आपको हैंड ओवर किया जाता है जिसपे स्टैंप और साइन होते हैं कस्टम के। सो गाइस यही है custom clearance process. So thank you for watching the session, have a nice day.